हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात कर रहे हैं स्टाफ नर्स वैकेंसी है आईसीएमआर के अंदर, national institute of virology department के अंदर एक प्रोजेक्ट है इन्फ्लुएंजा कंट्रोल का, उस जो प्रोजेक्ट है उसके लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसके अंदर अपन अभी यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर है, तो यहाँ पर अपन जो क्लिक करेंगे तो डिटेल से एडवर्टाइजमेंट वो डाउनलोड हो जाएगा। और पॉइंट फोर के ऊपर अपनी प्रोजेक्ट नर्सिंग सपोर्ट सेकंड ये वैकेंसी है, इसके लिए अगर अपन यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपन इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। अभी अपन पहले थोड़ा सा डिटेल से एडवर्टाइजमेंट देख लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप है कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है वो यहाँ पर बताऊंगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ओपन कर लिया है और ये जो वैकेंसी है ये है डिपार्टमेंट ऑफ है, ये जो आईसीएमआर है इसके अंदर जो वायरोलॉजी डिपार्टमेंट है उसके अंदर ministry of health and family welfare के अंडर में ये आती है। ये वैकेंसी है, ये प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है जो कि शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए। अगर इसका जो प्रोग्राम है आगे लंबा चलता है तो ये वैकेंसी भी आगे लंबी रहेगी। अगर ये प्रोजेक्ट है ये कुछ दिन बाद में अगर कंप्लीट हो जाता है तो ये जो वैकेंसी है वहीं पर ही टर्मिनेट कर दिया जाएगा। ये है national institute of virology Pune Maharashtra के अंदर पड़ता है। और पॉइंट नंबर एट के ऊपर यहाँ पर टोटल तीन पोस्ट हैं, अनरिजर्व की दो हैं, एससी बैकलॉग की एक पोस्ट है और सैलरी इसमें इकतीस हज़ार पाँच सौ इसमें सैलरी दी जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट है इसमें थर्टी ईयर इसमें मैक्सिमम एज लिमिट है। आपको फॉर्म को फिलअप करने के बाद में जो रिसिप्ट निकलेगी उसको सेल्फ अटेस्टेड करने के बाद में आपको तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपको सेंड करना है। इसके साथ में आपके कोई भी आपके जो डॉक्यूमेंट है, सर्टिफिकेट है, अटैच नहीं करने, ये बिल्कुल क्लियरली इसमें मेंशन किया हुआ है। सेंड कहाँ करना है? ICMR national institute of virology twenty A doctor Ambedkar road camp Pune four double one double zero one, यहाँ पर आपको सेंड करना है। और हार्ड कॉपी है, उसके बाद में अगर जो लास्ट डेट है तेरह अगस्त, अगर उसके बाद में अगर आपका पहुंचता है तो आपका जो फॉर्म है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा डिटेल से और देख लेते हैं। प्रोजेक्ट नर्सिंग सपोर्ट का है, इसमें पीएचआर कोड एट है, तीन पोस्ट इसमें दी हुई है। प्रोजेक्ट का नेम है strengthening promotion promoting evidence based advocacy for influenza preventing control in India. Three post इसमें इकतीस पाँच सौ पर ईयर पर मंथ इसमें सैलरी है। जीएनएम कैंडिडेट, एएनएम कैंडिडेट किसी भी नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन हो, एलिजिबल रहेंगे।
बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट वो भी एलिजिबल रहेगा, लेकिन आपको नॉलेज होनी चाहिए ब्लड कलेक्शन की, क्लिनिकल जो रिकॉर्ड है उनको मेंटेन करने की, और जो आपका collection of the oropharyngeal and nasal swab है उसकी आपको नॉलेज होनी चाहिए। ये वैकेंसी है, ये इंटरव्यू बेसिस की वैकेंसी है। तो अब वहाँ पर इंटरव्यू के अंदर भी आपसे ब्लड कलेक्शन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो पुट आउट किए जाएंगे। जो मेडिकल जो रिकॉर्ड है, क्लिनिकल रिकॉर्ड है, उसको कैसे मेंटेन करते हैं उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे। ओरोफेरेंजियल नेजो जो स्वाब है उससे आपको कैसे आपको जो स्वाब है वो कलेक्ट करना है, सैंपल कलेक्ट करना है, उससे रिलेटेड आपसे वहाँ पर इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चन है पुटअप किए जाएंगे। तो इनके बारे में थोड़ा बेसिक सी जो नॉलेज है वो आप पहले लेके जाना, जिससे कि इंटरव्यू के टाइम पे आपको कोई भी डिफ़िकल्टी फील ना हो। फॉर्म है आपको फिलअप करने के बाद में तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले शाम को चार बजे तक से पहले पहले आपको सेंड करना है। उसके बाद में अगर आपका फॉर्म पूछता है तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और फॉर्म के साथ में आपको कोई भी no need to send any certificate और डॉक्यूमेंट, मैंने आपको पहले बताया था कि आपको कोई भी किसी प्रकार का सर्टिफिकेट है सेंड करने की नीड नहीं है इसके अंदर। और कैंडिडेट है एक से ज़्यादा अगर पोस्ट अप्लाई करता है तो उसको सेपरेट से फॉर्म वो अप्लाई करना रहेगा। इस वैकेंसी के लिए आपको किसी प्रकार का टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा इंटरव्यू के लिए। लास्ट डेट के अगर बाद में आपका फॉर्म है वो वहाँ पर पहुँचता है तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, चाहे आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन कर दिया हो। बाकी आपको जो मोर इन्फॉर्मेशन है वो फॉर्म को भरने के बाद में, जैसे कि आपका शॉर्ट लिस्टेड है वो सभी आपको ईमेल के ऊपर मिल जाएगा। अब आपको फॉर्म कैसे भरना है वो थोड़ा सा डिटेल अपन देख लेते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आने के बाद में आपको यहाँ पर apply for the non scientific project human resources position के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। ऑप्शन में यहाँ पर लॉगिन का डिटेल रहेगा, लेकिन अभी आपके पास कोई ईमेल और पासवर्ड नहीं है तो आपको क्रिएट न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो अपने पास रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको first name, middle name, last name, email ID, password और कंफर्म पासवर्ड करने के बाद में सबमिट कर देना है। जैसे सबमिट करोगे आपके पास ईमेल आ जाएगा सबमिशन का जो रजिस्ट्रेशन है उसके लिए, और फिर आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद में अब आपके पास ईमेल और पासवर्ड मिल गए हैं तो यहाँ पर आपको डाल के और लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में आपकी जो बेसिक डिटेल है ओपन हो जाएगी और आगे जो फर्दर क्वालिफिकेशन है उससे रिलेटेड जो भी डिटेल आपको फिल कर देना है, एड्रेस है आपकी और भी एज है, ये सभी आपको फिलअप करने के बाद में फॉर्म को सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद जो फॉर्म का प्रिंट आउट निकलेगा उस प्रिंट आउट को आपको सेंड कर देना है और तेरह अगस्त से पहले पहले आपको सेंड करना है। अगर उसके बाद में सेंड करते हैं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट माना जाएगा। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। Thank you.